Welcome back everyone. इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे platinum industries limited के आईपीओ के बारे में। शुरुआत करते हैं यहाँ पर बिजनेस को समझकर। देखिए, कंपनी के जो प्रोडक्ट्स है बेसिकली यहाँ पे स्टेबलाइजर्स है, मतलब कंपनी जो है स्टेबलाइजर्स बनाती है जो कि मेनली यूज होते हैं पीवीसी रिलेटेड प्रोडक्ट्स के अंदर। अब जो जो प्रोडक्ट्स यहाँ पे यूज होते हैं वो आपके स्क्रीन पे आ रहे होंगे, जो इंडस्ट्री एप्लीकेशंस है इस कंपनी की, बट पीवीसी पाइप्स वगैरह में इनका काफी ज्यादा अच्छा यूज होता है, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर समझना। तो ये जो अल्टीमेटली मार्केट है एक ग्रोइंग मार्केट है। साथ ही में एक चीज ये है कि जब भी रेट कट्स आते हैं तो आप देखेंगे कि ये चीज और ज्यादा ग्रो होती हुई नजर आ सकती है, because loan का इंड्यूसमेंट जो है मार्केट में वो बढ़ता है, तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पर समझना। कंपनी के रेवेन्यू की अगर हम लोग बात करते हैं तो 2021 से 2022 तो एक बहुत ही बड़ा जंप देखने को मिला था, जो कि कहीं ना कहीं अनएक्सपेक्टेड था। एंड ये जंप जो है हम लोग यूजुअली एक्सपेक्ट नहीं करते हैं, बट उसके बाद अगर हम लोग देखेंगे तो एक स्टैटिक सेल्स ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। देखो आगे कंपनी कैसा परफॉर्म करेगी ये लिस्ट होने के बाद ही पता चलेगा, तो उसके बाद में हम लोग अपडेट ले लेंगे। वहीं अगर हम लोग बात करते हैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, तो 2021 से 2022 सेल्स ग्रोथ बहुत जबरदस्त थी, बट पैट की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उसने जो है फॉलो किया था, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। फॉलो किया था का मतलब ये है कि देखो करीबन 5 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था जब 89-90 करोड़ के सेल्स थे। जब 190 करोड़ के सेल्स थे तो यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के अंदर भी हमें अच्छी जंप देखने को मिली, विच शोज अ साइन कि यहाँ पे मैनेजमेंट को जो है बिजनेस का मार्जिन मेंटेन करना आता है। Despite having a higher sales growth हम लोग जहाँ देखते हैं कि पैट जो है बहुत तेजी से गिरता है, हमें ये चीज इसमें नहीं देखने को मिली, which is a very important and a very good thing. देखिए यहाँ पे कंपनी ने चार मेन रीजन बताए हैं जिसकी वजह से ये लोग फंड रेस कर रहे हैं, बट उसके अंदर सबसे प्राइमरी रीजन ये है कि ये एक इजिप्ट बेस्ड सब्सिडी को यहाँ पे फंड करना चाह रहे हैं एंड उसके अंदर थोड़ा सा कैपेक्स लाना चाह रहे हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे पैसा रेस कर रहे हैं। बट बाकी भी जो रीजन है वो आपके स्क्रीन पर आ रहे होंगे। ट्वेंटी सेवेंथ फेब को ये आईपीओ जो है यहाँ पर ओपन होने वाला है, बाकी सारे डेट्स भी आपके स्क्रीन पर आ रहे होंगे, बट प्लीज नोट कि ये सारे डेट्स यहाँ पर टेंटेटिव है। देखिए यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज ये समझते हैं कि 235 करोड़ का ये इशू है जिसके अंदर सारा की सारा रेशियो जो आ रहा है यहाँ पे फ्रेश इशू से आ रहा है, which is a very good thing. आपके स्क्रीन पे आज का ग्रे मार्केट प्रीमियम और सब्सक्रिप्शन डेटा भी आ रहा होगा। देखिए यहाँ पे अल्टीमेटली किसी भी आईपीओ के अंदर तीन चीजें बहुत ज्यादा मैटर करती है। एक, उसके अंदर सब्सक्रिप्शन कितना आ रहा है, सब्सक्रिप्शन अगर यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स में आता है तो वो हमेशा एक अच्छा साइन कंसिडर किया जाता है। दूसरा होता है डीआरएचपी किस तरीके से है, जो कंपनी के फाइनेंशियल्स एंड परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स है, उनका अच्छा आइडिया आपको वहां पर लगेगा। एंड थर्ड जो यहाँ पे होता है वो होता है कि ग्रे मार्केट प्रीमियम कितना है। But with that said, I hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा and I will see you guys in the next one.